Hello friends, recipe for beginners में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे यूपी बिहार की फ़ेमस बाटी चोखा। बाटी चोखा खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है, लेकिन इसे बनाने में बहुत ही झंझट होता है। आज हम इतने आसान तरीके से बाटी चोखा बनाएँगे कि सारे झंझट ही खत्म हो जाएँगे। आज की ये बाटी चोखा की रेसिपी 15 से 17 लोगों के लिए काफ़ी होगी। पहले हम बाटी के लिए आटा लगा लेते हैं। यहाँ मैंने ढाई किलो गेहूँ का आटा लिया है। गेहूँ के आटे में स्वाद अनुसार नमक डाल लें। एक टीस्पून बेकिंग पाउडर डाल लें। चार चम्मच घी या तेल डाल लें। बेकिंग पाउडर और तेल को अच्छी तरह से आटे में रगड़ रगड़ के मिला लें। मोयन का अच्छी तरह से मिलना बहुत ज़रूरी है।
इस
इससे हमारा बाटी खस्ता और करारा बनेगा। मोयन जब अच्छी तरह से मिल जाए तो पानी डालकर आटा को गूँथ लेंगे। आटा गूँथने में कम ही पानी का इस्तेमाल होता है। इसकी डो थोड़ी कड़ी रहती है, पूड़ी से भी थोड़ी सी कड़ी। गुथे हुए आटे को आधे घंटे के लिए रेस्ट पर रख देंगे। अब हम बाटी में भरने के लिए सत्तू तैयार करेंगे। यहाँ मैंने आधा केजी चने का सत्तू लिया है। सत्तू मसाला तैयार करने के लिए 20-25 कलियाँ लहसुन की बारीक काट लें, आठ दस हरी मिर्चें बारीक काट लें, दो प्याज बारीक काट लें, इच्छा अनुसार धनिया पत्ती भी बारीक काट लें। सभी बारीक कटी हुई सामग्री को सत्तू में डाल लें। एक टीस्पून मंगरेल को हाथों से रगड़ रगड़ के डाल लें, इससे स्वाद बढ़िया आता है। एक चम्मच अजवाइन को भी हाथों से रगड़ रगड़ के डाल लें। अगर आपके पास भरा मिर्चा है तो एक भरा मिर्चा डाल लें। अगर आपके पास भरा मिर्चा नहीं है तो कोई सा भी अचार का दो चम्मच मसाला डाल लें।
इस
अचार के मसाले से स्वाद बहुत बढ़िया आता है। एक नींबू का रस स्वाद अनुसार अच्छी तरह से डाल लें।
रस भी नमक डाल लें।
दो तीन चम्मच सरसों का तेल डाल लें, इससे स्वाद बहुत बढ़िया आता है। सभी सामग्रियों को अच्छी तरह से थोड़ी सी पानी डालकर मिला लें। हमारा सत्तू मसाला तैयार है। अब हम चोखा बनाएँगे। चोखा बनाने के लिए यहाँ मैंने आधा किलो बैंगन लिया है, जिसे अच्छी तरह से छील कर बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है। आधा केजी टमाटर को भी धुल कर काट लिया है।
एक केजी आलू को भी छील कर दो टुकड़ों में काट लिया है और अच्छी तरह से धुल लिया है। आलूओं को हम यहाँ उबालेंगे नहीं। एक कुकर में दो चम्मच तेल डाल लेंगे और उसे अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तो आलूओं को उसमें डाल लेंगे और कुकर में नमक डाल लेंगे। कुकर को बंद करके धीमी आंच पर दो मिनट पका लेंगे। फिर बाद में तेज़ आंच कर देंगे और एक सीटी आने तक पका लेंगे। एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल गर्म कर लेंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो उसमें आठ दस कलियाँ लहसुन की, चार पाँच हरी मिर्चें डाल लेंगे और अपना कटा हुआ बैंगन डाल लेंगे। कटे हुए टमाटर को भी डाल देंगे। थोड़ा सा नमक डाल देंगे। बैंगन और टमाटर को ढक कर अच्छी तरह से पका लेंगे। बैंगन और टमाटर को गलने तक धीमी आंच पर पकाएँगे। जब बैंगन और टमाटर अच्छी तरह से गल जाए और पानी छोड़ दे, फिर हम आंच को तेज़ कर लेंगे और तेज़ आंच में उसे चला चला कर अच्छी तरह से उसका सारा पानी सुखा लेंगे। जब सारा पानी सूख जाए तो आंच से उतार लेंगे। चोखा में कच्चे लहसुन मिर्चा का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए हमने पहले थोड़ा ही लहसुन मिर्चा डाला था। बारह पंद्रह कलियाँ लहसुन की, पाँच छः हरी मिर्च, इच्छा अनुसार धनिया पत्ती। आप अपने स्वाद के अनुसार मिर्च कम या अधिक रख सकते हैं। मिर्चा, लहसुन, धनिया पत्ती को बिना पानी डाले मिक्सी में दरदरा पीस लें। पके हुए आलूओं को अच्छी तरह से मैश कर लें। बैंगन टमाटर को भी अच्छी तरह से मैश कर लें। बैंगन टमाटर के मिक्सचर को आलूओं में डाल लें। पिसा हुआ लहसुन मिर्चा धनिया पत्ती को भी डाल लें। दो प्याज को बारीक काट के उसे भी डाल दें। दो भरे मिर्च को डाल दें। अगर आपके पास भरा मिर्च नहीं है तो दो चम्मच नींबू का रस डाल दें। सरसों का तीन चार चम्मच तेल डाल दें। इससे स्वाद बहुत बढ़िया आता है। स्वाद अनुसार नमक डाल लें। नमक हमने पहले भी डाला है, इसलिए थोड़ा ही नमक डालेंगे। सभी सामग्रियों को हाथों से अच्छी तरह से मिला लें। अब हमारा चोखा तैयार है। गुथे हुए आटे से छोटी छोटी सी लोइयाँ बना लेंगे। जितना बड़ा हमारा आटे का लोई होगा, उतना ही चने सत्तू का मसाला अच्छी तरह से भर लेंगे। इसी तरह से सारी लोइयों को तैयार कर लेंगे।
यहाँ हम दो तरह से बाटियों को सेकेंगे। कुछ बाटियों को हम माइक्रोवेव में सेकेंगे और कुछ बाटियों को हम तंदूर में सेकेंगे। माइक्रोवेव को पाँच मिनट के लिए प्री हीट कर लें, फिर बाटियों को उसमें रख दें। 230 डिग्री पर 16-17 मिनट के लिए बाटियों को सेकने के लिए रख दें। तंदूर को भी पाँच मिनट के लिए प्री हीट कर दें। जब तंदूर गर्म हो जाए तो उसमें अपने बाटियों को रख दें। आँच को धीमा ही रखें। पाँच मिनट धीमी आँच पर बाटियों को पका लें। फिर आँच तेज करके बाटियों को ढक दें। पाँच मिनट तेज आँच पर अलट पलट के बाटियों को सुनहरा होने तक सेक लें। देखिए हमारा माइक्रोवेव वाला बाटी कितनी अच्छी तरह से सिक गया है। इसी तरह से तंदूर वाला भी सारी बाटियों को सेक लें। घी डाल लें और सारी बाटियों में अच्छी तरह से मिला लें। घी से इसका स्वाद बहुत ही बढ़ जाएगा। हमारे यहाँ बच्चे सादी बाटियाँ खाते हैं, इसलिए हमने यहाँ भरा हुआ बाटी और सादी बाटी दोनों बनाई है। दोनों ही बहुत ही अच्छी तरह से सिक गया है। आसान तरीके से बनी हुई इस बाटी चोखा की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइए। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आ रही है, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।